तुड़े वी आपको एक परस्पेक्टिव मिलने वाला है कि आपको आपके 12 स्टांडर्ड के बारे में या उसके आगे जो भी आपको करना है उसके बारे में कैसा थौट प्रोसेस लगाना है आपके बारे में और आप Libra का सका राड़े में आपके जो आपके आपके दीजानना है top में आपका नाम लिखो your name on the top quick एक sheet of paper चाहिए which I'll be collecting with me yes quickly top में आपका नाम लिखा okay उसके नीचे आपको लिखना है आपको 10 standard में कितने percentage मिले थे 10 standard में आपको कितने percent मिले थे बड़े lines में लिखो 3 lines में 2-3 lines मिला के लिखो बड़े font में आपको दिखना चाहिए 10th में आपको कितने percent मिले थे next आपको 11 standard का आपका terminal exam हो चुका है unit test हो चुके है approximately उनका average करके आपको 11 standard में कितने percentage मिले है terminal का पता होगा terminal का लिखो terminal के percent पता होगे न terminal exam के जिनको नहीं पता है वो 0% लिखेंगे पता करना आपकी responsibility है जहां से पढ़ रहे हो तो पता होना चाहिए नहीं पढ़ रहे हो तो कोई बात नहीं 0% मिले है आपको कोई भी test होई है कोई भी unit test कोई भी terminal उसमें कितने percent आए है राइट not a thing of discussing हुआ 10 के percent लिखे 11 के percent लिखे किस किस के percent जो है वो reduce हुए है hands up 0 लिखा है उनको भी hands up करना पड़ेगा because you are having a very very casual approach 0% लिखे है उनको भी हाथ उपर जिनके percent कम हुए है हाथ उपर hands up almost सब के किस किस को 10 standard में 80% प्लस थे अब कम हो चुके 10 standard और 11 standard खुट के percentage देखो 2 seconds के लिए have they reduced कुछ गलत है कुछ गलती हो रही है कि सही से चल रहा है सब आपको आपने जब commerce लिया था next question क्या सोच के commerce लिया था why had you taken commerce एक option easy है या आपको लगा था कि interesting है कुछ अलग पढ़ते है दो options में से एक easy है science नहीं पढ़ना है science difficult जाता है तो commerce लेते commerce easy है एक approach रहता है दूसरा interesting है पढ़ना है कुछ अलग सीखने को मिलेगा क्या perspective था commerce लेने के लिए right done अब खुद का analysis एक second में खुद करो अगर यहां पे आपका percentage ड्रॉप है और आपने यह सोच के commerce लिया है तो यह कितनी गलत चीज़ है और अगर यह सोच के लिया था और तभी भी यह कम है तो फिर क्या पढ़ रहे हो चुकताय का कैतरी वाटताय का कैतरी प्रॉब्लम है कैंटीन मदे पार्किंग मदे प्लेग्राउंड वर बसुन जाला जाड़ा खली कॉलेच चा प्रॉब्लम आहे न जैसे इलेवन स्टांडर्ड आपने खतम कर दिया ये चक्कर में वैसे ही आगे के चार पाच साल ऐसे अगर टाइम पास करते करते खतम कर दोगे तो पढ़ोगे कब और पढ़ोगे क्या अगर गलती हो रही है तो सुधारने का टाइम कब है अब आज हम अगर जैनुरी के स्टार्ट में हैं तो अगले जैनुरी के स्टार्ट में आपकी क्या चालूँगी प्रिलिम एग्जामेनेशन तो हमारे पास कितना टाइम है करके थोड़ा सा पढ़के अच्छे तरीके से आगे नहीं बढ़े तो क्या होगा ये पसेंट जो कम हुए है वो क्या हो जाएंगे और कम करना ऐसे लिखो क्या है आपका 12 का टार्गेट क्या है आपका 12th का target और बड़े font से लिखो 12th standard का target क्या है कितने percent anyone targeting 80-85% anyone with me 80% plus बाकी के क्या बाकी तो dream भी नहीं देखना चाते करना क्या चाते हो life में फिर एक अगर आपकी सोच भी नहीं पहुच रही उधर तक कि मुझे 80% आ सकते है तो करना क्या चाते हो कितने लाना चाते हो 50% yes how many of you all 80% plus target minimum होता है ये commerce stream के लिए इतना भी target नहीं है तो what to do right target जब बड़ा रखोगे ना तो कहीं तो पहुचोगे target भी बड़ा नहीं रख रहे हो आपका aim ही नहीं है बड़ा तो फिर pass तो सब होते है फिर Q class आ रहे हो घर में बैठके भी pass होगे fail होना difficult है 12th commerce में pass होना नहीं right पिछले चार साल के paper देखके जाओ ऐसे ही pass हो जाओगे getting the point so target क्या होना चाहिए उपर right okay so on that note let us start our session हमको अभी target जो है वो है one year का almost one year में कितने days है 365 365 में से आपको dedicatedly मुझे देने है सिर्फ 300 days सिर्फ 300 दिन पढ़ना है कितना पढ़ना है दिन में 2 घंटे कर पाओगे रोज भी पढ़ने को नहीं बोला है weekends आपके छूट जाएंगे 65 days में Saturday, Sunday मजे करो 300 days out of 365 days 2 hours a day तभी भी आपका जो भी लिखा हुआ target है ना वो easily achieve हो सकता है are you ready to do this जोर से थोड़ा ready to do this yes अब और एक question 12th के लिए तो ये कर लेंगे बट उसके आगे क्या ये भी थोट आता है कोई कोई friends बोलते है CA करना चाते है parents ने बोला है कुछ ये करो banking का करो, insurance का करो कोई relative बोलता है BBA, MBA में अच्छा scope आया हुआ है law करना है confusion है ये भी right नहीं है confusion तो लिखो जो करना है जिनको confusion है not decided है लिखो not decided क्या करने वाले हो after 12th what after 12th जिनका decided है quickly लिख दो नहीं decided है लिख दो not decided फिर से decided है तो great है नहीं decided है तो क्या है thought process चालू करना पड़ेगा क्यूं चालू करना पड़ेगा बहुत सारे entrance exams कब होंगे ये December end में मतलब आप 12th में हो तबी कोई होंगे तुरंद आपके board exam के बाद मतलब जब आप जिस time में board का preparation कर रहे हो उसी time आपको किसका preparation करना है ये entrance exams का भी क्यूंकि बहुत सारे courses को admission कैसे मिलती है by giving the entrance exams right so उसका भी preparation हमको hand in hand करना पड़ेगा किसके 12th standard के preparation के साथ right so setting the target of 12th as well as your career choice together is important तब जाके आप एक direction से आगे बढ़ सकते है right so firstly देखते हैं हम 12th में क्या करने वाले है so target क्या है हमारा board exam 2020 5 इसमें अभी हमारी जो 12th standard की classes है वो कब से चालू होगी they'll be starting on 10th of May 2024 तो 10th of May 2024 को चालू होंगी हमारी classes accounts and maths के lectures जो है वो रहेंगे from Monday to Thursday and जो हमारे theory के lectures रहते हैं they'll be on Friday and Saturday अब इसमें जो हमारा syllabus complete होता है that will be completed till 10th of December 2024 मतलब हमारा ये almost 6 to 7 months का curriculum रहता है so portion will get completed on 10th of December उसके बाद December end तक 20 days जो रहेंगे उसमें रहोगी हमारी first revision क्यूंकि आपको क्या देने है first January से almost your prelim examinations prelim examinations के लिए हम break लेते हैं एक 10 to 15 days का जिसमें आप preparation करोगे prelim exams दोगे 15 January से we'll again resume the classes I'm talking about next year तो prelim exams के बाद जब classes चालू होंगे उसमें क्या होगा उसमें होंगे आपके board paper solving sessions उसमें होंगे आपके marathon revision batches और ये सब complete करके almost 1 month के वो sessions रहते हैं along with the final test series and then we'll let you for the study leave from 15th of Feb almost 20 or 21st Feb से क्या चालू होती है आपकी examination तो last day तक हम कोशिश करते हैं कि हमारा hand holding रहे बस आपको इसमें क्या करना है attend पूरा करना है class at least class में पढ़ोगे न तो आपको बहुत ज़्यादा support मिलेगा कि घर में उतना क्या करना पढ़ता है कम पढ़ना पढ़ता है got it तो एक religious attendance अगर रखोगे तो you'll definitely achieve the target which you have written what is going to take place during the sessions is पहले तो हमारी tests जो होती है वो वैसे ही continue होगी हर topic wise test होगी 11th standard में test नहीं देते हो तो कोई भी punishment आपको नहीं दिया जाता नहीं दिया test okay 12th में अगर test नहीं दिया तो next time class को जब आओगे test देने तक आपको class में बैठने नहीं दिया जाएगा so you have to appear for the test and then sit in the class same goes for the classwork and homework homework अगर नहीं करके class में आओगे class में बैठने नहीं दिया जाएगा पहले homework करो फिर आके class में बैठो अगर absent हो तो classwork भी करके आना है homework भी करके आना है तो absent रहना नहीं है absent रहोगे तो करके आओ दोनों चीज़े no problem friends है बहुत आपके किसी से भी notebook लेना some लेना school में करते थे ना ऐसे वही pattern रहेगा उसके साथ साथ होती है हमारी 4 test series which are the board pattern test series चालू होती है September से so September every weekend you will have a test October का हर weekend आपको test रहेगी 25-25% syllabus की then December में आपको full portion आपकी पहली test series रहेगी and January में रहेगी January end में आपकी final test series again full portion so दो test होते है full portion के दो test होते है part syllabus के उसके बाद assignments, homework आपने जैसे देखा होगा second term में जो assignments का quantum बड़ा है तो 12th standard में आपके कोई friends होंगे उनका अगर आप देखोगे almost उनको 100 से 150 assignments दिये हुए अभी तब तो everyday one sum one answer is what you need to do मैंने आपको दो घंटा पढ़ने को बोला है एक sum solve करने को कितना time लगेगा maximum 28 minutes 25 minutes एक answer लिखने को कितना time लगेगा same 20 to 25 minutes तो 1 hour का हमारा homework assignment हो गया सिर्फ extra 1 hour पढ़ना है that's more than enough trust me commerce में आये हो तो easy है but easy कभ है जब consistency रखोगे एक दिन exam के दिन उठके पढ़ने बैठोगे तो आप वो नहीं achieve कर पाऊगे नहीं पढ़ पाऊगे बट रोज अगर पढ़ोगे न दीरे दीरे तो automatically चीजे cover होते जाएगे burden free पढ़ना है न तो ये pattern से पढ़ना पढ़ेगा got it? अब जिनका target 85% plus 90% plus ये है उनके लिए ये special batch जो है वो launch हो रही है so Learnimo Super 50 batch newly being launched this year for students who are targeting bigger 85-90% plus का target और accounts में 100 marks का target इसमें से किसी भी एक किसका है hands up so this is the batch for you batch में कुछ special सिखाने नहीं जाने वाला सिखाएंगे वही but आपको कितने कम time में चीजे करनी है कितने जादा practice करनी है किस तरीके से पढ़ना है यह टेकनीक डे वन से सिखाए जाएंगे got it so if you are targeting bigger this is the batch for you कहा होगी यहां पे तिलक रोड पे I'll be taking the batch 50 students only personalized attention to everyone और सब रूल्स जो बताएगा है 5 मिनिट पहले वो उसमें फॉलो करने पड़ेंगे ready for it okay अब आते हैं अगले हमारे target के ऊपर की हमारे पास career opportunities क्या है when we are in the commerce stream I have listed down a few basic career options इससे आगे हटके आपको अगर और options की कुछ information चाहिए तो later after the seminar you can just get in touch with me I'll provide you the necessary details या references की आपको किसे contact करके और courses की information मिल सकती है fine these are a few basic courses which we are covering over here so first course is our normal graduation degree in the commerce stream which is B.com B.com का course जो होता है that is of 3 years and then you have the course of M.com so bachelor's degree and master's degree उसके बाद अभी जो popularity गेन कर रहा है course in recent times is B.B.A. followed by MBA again B.B.A. is a 3-year course any bachelor's degree is a 3-year course followed by a 2-year master's degree so B.B.A. and MBA जिनको MBA का curriculum MBA के subjects इस type का study करना है right from the graduation level उनके लिए B.B.A. की degree है fine B.B.A. में अभी बहुत सारे specializations आये है आपने सुना होगा B.B.A. IB होता है मतलब international business B.B.A. CA होता है मतलब B.B.A. in computer applications तो ये जो B.C.A. की degree है B.C.A. की degree में अभी कोई-कोई colleges ने क्या restrictions लगाए है कि उन colleges में सिर्फ science stream के बच्चे directly B.C.A. ले सकते है या कुछ colleges में ऐसा rule है कि आपने अगर maths लिया हुआ है 11-12 standard में तो आप B.C.A. ले सकते हो फिर अगर आपके पास ये B.C.A. वाला option अवेलिबल नहीं है Bachelor of Computer application तो आप किस में जा सकते हो ये B.B.A. CA में इसके उपर आपको determine करना है what you want to do right followed by their respective master's degree then you have the degree of L.L.B lawyers court पहन के एक तो court में जाते है वो टाइप के lawyers होते है या बड़े-बड़े companies में आपने देखा होगा legal consultants होते है law department होते है ये सब किस से आता है by pursuing this law degree next हमारे तीन professional courses के degrees है CA, CS and CMA CA Chartered Accountant CS Company Secretary CMA Cost and Management Accountant CA क्या करते है CA is basically deal with the financial aspect of any organization आपका accounting record जो बना है वो सही से बना है कि नहीं बना है उसको check करना, उसका audit करना, उसका audit report sign करना या आपके taxation के बारे में देखना, taxation का analysis करना ये सब काम किसका रहता है CS का, so CA is basically within the company या from outside the company what they do they deal with the financial aspect of any organization next आता है CS Company Secretary, what do they do they look after the legal aspect of any organization, company जब से form होती है और company जब तक बंद होती है, hundreds of laws अप्लाई होते हैं company में employees रखते हैं, उनको salary देना है, बोनस देना है hundreds of laws are applicable तो ये सब laws प्रॉपरली फॉलो हो रहे है कि नहीं, ये कौन देखता है CS, अगर अंदर है तो अगर company के बाहर से consultancy कर रहे हो तो क्या है company वो फॉलो कर रहे है कि नहीं, वो देखके क्या करना पड़ता है, company audit report होता है वो sign करना पड़ता है got it, so that is done by a CS then you have CMA, CMAs क्या करते हैं, they deal with the costing aspect आप कोई भी product manufacturer कर रहे हैं, उसका cost कितना है वो कम से कम कितने cost में बनाया जा सकता है costing related कोई भी चीजे, कोई भी work है उसको supervise या monitor या figuring out the costing systems कौन करता है CMAs so these are the three professional courses in India, India में उनकी degrees है India में उनके institutes established है बाकी और external, इंडिया के बाहर के भी courses होते हैं जनके बारे में आपने सुना होगे CFA है, CPA है, ACCA है, etc अब इसमें basic जो BCOM की degree के बारे में मैंने बात की तो BCOM में आपको admission किस हिसाब से या किस basis पे मिलती है तो you get admission based on the 12th standard marks इसमें colleges के दो options होते है एक जो पुने university के साथ affiliated है colleges या दूसरे अपने सुना होगा एक word autonomous colleges है autonomous college का मतलब क्या होता है they have their own university अपनी university है का मतलब क्या है वो अपने exams, अपने syllabus, अपना exam pattern, paper pattern ये सब खुद decide करते है पुने university के हिसाब से नहीं क्या portion उनका बहुत difficult होता है, नहीं ये university में जो second year में है वो कभी यहां third year में चला जाता है कोई first year में चला जाता है एक topic, दो topic इधर उधर किये जाते है थोड़ी बहुत difficulty level जिस जहां जो specialization है उस हिसाब से की जाती है बाकी syllabus उननीस बीस सेम ही रहता है कोई अपने अलग college लिया तो बहुत variation syllabus में नहीं रहेगा commerce में आये हो तो एक ध्यान रखना है पढ़ोगे क्या हमेशा accounts costing taxation law कभी भी change नहीं होता कोई भी degree करो CA करो, BCOM करो BBA करो, whatever you do ये subjects तो रहेंगे clear? उसके बाद आता है BBA BBA कहां से किया जा सकता है तो BBA again normal कोई भी colleges से किया जा सकता है based in Pune etc या फिर आजकल जो बहुत बच्चे opt कर रहे है, वो एक integrated course pattern निकला है कि you have 5 year MBA degree तो integrated pattern में क्या होता है, BBA, MBA together 5 year course दिया जाता है popularly कहां हो रहा है IIM इंदोर में, जिसके लिए आपको ये IP mat देनी पड़ती है बाकी BBA, MBA कहां से कर सकते हो Simboises College है, MIT है बाकी अभी यहां के हर college में BMCC गरवारे सब colleges में चालू हो चुका है, पट इसकी भी क्या देनी पड़ती है, आपको BBA की separate entrance exam तो entrance exam दे के, वो clear करके score करके आपको entrance exam के basis पे वो college में admission मिलेगी next आता है अगर MBA आपको करना है तो BBA के बाद MBA किया जा सकता है या normal BCOM के बाद भी MBA किया जा सकता है उसके लिए again आगे क्या exams रहेंगी, IIM में जाना है तो CAT, Symbiosis वगरा बाकी के college में जाना है, तो उस हिसाब से अलग-अलग college की अलग-अलग examinations रहती है duration जैसे मैंने आपको बताया 3 years और 2 years का combination चलता है उसके बाद चलता है LLB का degree LLB के degree में again आपको यहाँ पे क्या करना है अगर आपको 12 के बाद immediately करना है तो फिर से क्या देनी पड़ेगी law college की entrance exam अब इसमें अगर आपको national level के law college चाहिए तो कौन सी exam देनी पड़ती है you have to give CLAT and important point यह कब ली जाती है December मतलब आप जब 12 में रहोगे उसके December में तो इसलिए आपको क्या करना है उसका preparation तो अभी से चालू करना पड़ेगा या फिर आपने यह नहीं दी तो दूसरा option क्या रहता है you can give law की CET which is taking place after your board examinations in the month of May तो उससे क्या मिलेंगे आपको colleges जो मिलेंगे वो within महराश्च्रा CET के basis पे आपको colleges law के मिल सकते law का course करने के दो options रहते एक 12 के बाद करो 5 year course या एक graduation के बाद करो 3 year का course but I will suggest आपको अगर full-fledged proper law का degree करना है तो do it right after 12 क्योंकि उससे आप आपकी internships, articleships यह सब जल्दी चालू करोगे and you'll be at a better off position at a very young age got it? yes और क्या-क्या career options होते है तो और यह options है कुछ degrees है actually जिसमें बहुत सारे calculation, maths अच्छा होना पड़ता है उससे साब से बनाई जाती है फिर diploma courses है taxation में है, share market के है stock market के है आपको कोई भी foreign languages पढ़नी है उसमें भी आप specializations कर सकते हो banking या insurance के exams है यह generally graduation के बाद आप pursue कर सकते है similarly आपको यह कुछ चीजे करनी है interior designing, fashion designing, hotel management तो again you can get in touch with us we have multiple students who have pursued these streams तो आपको उनसे first hand experience या guidance जो है वो मिल सकता है fine? अब आते है एक brief पे about company secretary company secretary क्या है जो CS का course हमने discuss किया CS is the person who deals with the legal aspect so legalities के बारे में मतलब बहुत सारा law पढ़ना पढ़ता है CS के course में right from the executive level जो second level होती है CS की उसी में आपको चार टाइप के law के paper होते है तो इतने जादा papers इतना जादा law पढ़ना पढ़ता है तो जिनको theory में interest है theory subjects में अगर आप interested हो जिनका English के उपर थोड़ा बहुत command है you can definitely try out this profession company secretary इसमे अभी stages कैसे रहते है तो the first stage the entrance examinations which you can give after your 12th standard is CSEET company secretary executive entrance test जिसमें चार papers होते है 50 marks each मतलब 200 marks का जो है वो examination रहता है and this examination is computer based MCQ pattern खुद के घर में बैठके exam देनी है clicks करके but it is of course monitored via camera remote proctor mode बोलते है उसको तो वो लोग जो supervise कर रहे है वो भी आपको देख सकते है so you should have that particular system at home net वो सब होना चाहिए उससे आपको examination appear करनी है okay but इसमें एक advantage होता है company secretary के entrance में कि आपको negative marking नहीं होता तुक्का भी मार दो तो चलता है either it is right or wrong no negative marking ठीक है so it's a pretty easy examination results भी काफी अच्छे लग रहे 60-70% results लग रहे अभी recent CSET के examinations के so entry for CS is easy but executive और professional में पढ़ना पड़ेगा because उसमें law होते है तो in-depth study लगती है हर एक chapter की हर एक topic की got it? yes अब इसमें course का कैसे pattern है तो पहला exam रहता है CSET फिर CS executive का exam जिसमें रहते है 8 papers divided in 2 modules 2 modules का मतलब क्या होता है 4-4 paper के 2 set है आपका पूरे 8 papers का preparation हो चुका है तो पूरे 8 papers दे दो अगर नहीं हो चुका है 8 papers का preparation तो क्या करो? एक attempt में 4 papers दे दो दूसरे attempt में 4 CS exam के हमेशा 2 बार attempt होते है June और December में CS EET के 4 attempts होते है ये June December वाले तो है ही extra additional attempts भी होते है So CS EET is conducted 4 times a year बाकी executive and professional 2 times a year Got it? Again professional में क्या है? 9 paper है 3 papers के 3 modules तो 3 papers दे दो 6 papers दे दो या 9 papers दे दो आपके पास option है अब इसमें आपको आगे जाके क्या करना पड़ता है? Practical training लेना पड़ता है of 21 months Practical training 21 months का क्या है? You have to work with a CS firm You have to work in a company which is having a department for company secretaries तो वहां से आप practical exposure लोगे कि आगे जब professional बनके निकलोगे तो आपको काम क्या करना यह पता होना चाहिए न? तो उसके लिए यह practical exposure रहते है And you have some trainings which are organized by the institute for about 3 months इसमें computer related courses आते है personality के grooming के related भी lessons आते है आप clients के पास जाते हो क्या पहन के जाना है कैसे खड़ा रहना है, कैसे बैठना है कैसे बात करनी है सब सिखाये जाता है So whenever there is a professional degree which you are doing CA हो गया, CS हो गया आपको institute का एक curriculum तो follow करना ही है exams तो देने ही पड़ते बट उसके साथ-साथ ये training से जब आप professional बनते हो तो you become a full-fledged professional अब CS के लिए opportunities क्या होते है market में CS बनने के बाद क्या what is the next step So CS बनने के बाद इधर आप क्या कर सकते हो खुद की practice setup कर सकते हो CS firm डाल सकते हो जो क्या करते है company के बाहर रहके company को legal consultancy CS की consultancy audit report signing ये सब काम करके देते है या you can be a working professional जहां पे आप कोई भी company में internally काम कर सकते हो Companies Act change होने के बाद CS की requirements जो है वो company में क्या हो चुकी है there are certain criteria कि ये turnover अगर कोई company cross करती है तो उनको compulsory लिए क्या रखना पड़ेगा CS रखना पड़ेगा तो इसलिए company में internally भी CS रखने की mandatory requirement है So the demand for CS is also increasing Got it? So ये सब salary या ये सब career options या opportunities है जो आपको आगे मिल सकती है after you become a CS Clear? Okay Next आता है the Chartered Accountancy Course CA CA क्या है? तो Chartered Accountancy Course basically हमारे country में regulate कौन करता है? It is regulated by the Institute of Chartered Accountants of India ICAI तो उसके लिए एक statutory body बनाई गई है जो ये course को regulate करती है There is an act for CAs आपने कभी भी जाते आते CA का board देखा है क्या? एकदम LED red color में लिखा होगा Come, 100 tax audits done in this year Come for the next audit देखा है? No audit fee only 30,000 rupees देखे होगे न कहीं तो advertise देखा होगा देखे है? इंस्टेग्राम में पॉप अप होता है कि जैसे real estate के ads pop up होते है CA work required क्यों नहीं होता? allowed नहीं रहता कहां नहीं allowed रहता? ये act में लिखा गया है कोई CA advertise नहीं कर सकता white color का छोटा ये ये size का board लगा दो office के बार table रखो काम चालू करो Got it? professional misconduct बोला जाता है अगर ऐसे type के advertise करो why not you can advertise? because यहाँ पर ये professional degree है prove your merit, get your clients Got it? तो ये rules regulations होते है इसमें CA examinations कैसे होंगे कैसे conduct करने है उसके rules regulations क्या है सब लिखा रहता है वो बनने के बाद भी आपको continuous update खुद को रखने के लिए फिर से trainings लेने पड़ते है CPER उसको बोलते है मतलब हमको हर साल जाके क्या करना पड़ता है फिर से auditorium में एक बैठो और जो updates आए है उनको सुनो और जाके उसके हिसाब से अपकी practice करो So you have to continue to be updated continue to be governed by the rules of the institute इसलिए आपको trust factor बोलते है क्या CSK उपर लोगों का trust रहता है Yes Why? Because of this governed by the institute made by the institute being supervised by the institute Got it? अब कोर स्ट्रक्चर कैसे रहता है तो आपको 12 के बाद जो देना है That will be your CA foundation examination 4 papers रहते हैं इसमें of 100 marks each तो इसमें हमको कौन से कौन से papers रहेंगे Firstly you will have your paper of accounts then maths then economics and law सुना होगा ना CA course में बहुत changes आए थोड़े से changes आए तुरन समझा देती हूँ क्या changes आए? पहले ये economics के साथ हमारे पास और एक paper रहता था which is BCK Business and Commercial Knowledge अब ये paper हट चुका है अभी सिर्फ क्या है? economics कौन सा economics? यही जो आप 11-12 में पढ़ते हो micro, macro वही law में law के साथ-साथ और एक paper रहता था जिसको बोला जाता था BCR Business Communication and Reporting Letter Writing Essay Writing Note Making Minutes of the Meeting बनाने हैं ये सब बट ये भी अभी नहीं है अभी full-fledged proper law का आपका paper रहेगा जिसमें सब acts जो है laws जो है वो cover होंगे इसमें से accounts का paper जो है वो और law का paper जो है वो रहते है subjective papers and maths and economics के रहते हैं MCQ paper गोले लगाने हैं तो maths से जिनको डर लगता है मुझे maths आता नहीं कोई बात नहीं है यहां चार option में लेंगे option से question question से answer पौँच जाओगे ठीक है तो इसलिए maths का fear लेके मुझे maths नहीं आता तो मुझे CA नहीं करना ऐसे भागने की जरूरत नहीं है ठीक है तो इसलिए maths and economics क्या है MCQ economics में almost ऐसा paper लिखके आते है कि hardly एक 45-50 मिनिट में paper एक तो खतम हो जाता है दूसरी चीज माक्स भी कितने आते हैं बच्चों को 80-85-90 तक माक्स आते है आप तो अभी पढ़के क्या लिखते हो economics का पूरा theory paper उसमें क्या करना है टिक टिक चार option है तो एक दो paper अच्छे बना लिए ना अपने अपके favorite subjects तो passing doesn't remain a problem anymore उसके बाद आता है next level हमारा CA Intermediate अब सुनो ध्यान से changes क्या हुए पहले यहाँ CA Intermediate में रहते थे 8 papers अभी कितने है 6 papers so 3 plus 3 2 groups similarly final में भी रहते थे यहाँ पे 8 papers अभी कितने है 3-3 इसमें अभी क्या change हुआ है यहाँ पे जो 2 papers थे वो अभी भी 2 papers है बट इसको बोला जाता है अभी self-paced modules तो self-paced modules मतलब आपके हिसाब से आपके time से उनको पढ़ो और उनकी examination कैसे दे दो online घर में बैटके तो आपको जब आपका paper का वो preparation हो जाए उसके बाद उसके लिए apply करो और यह 6 papers देने से पहले क्या complete कर लो यह 2 papers तो आपका जो बीच का articleship का time रहता है ना तो यह articleship के time period में आप क्या कर सकते हो यह self-paced modules की पढ़ाई करके वो papers दे सकते हो तो you will be ready to appear for the final examination that's the slight change which has taken place इतना कोई बड़ा change नहीं है 8 papers जो थे उनी में से 6 अभी जाके लिखने हैं 2 कहां से लिखने हैं? online mode से घर से passing criteria CA का क्या है? फिर से वही 50% aggregate 40 marks each subject and दोनों होना चाहिए तो foundation pass करने के लिए क्या है? 400 marks का paper कितने लगेंगे? 200 तो हर paper में कितने लगेंगे? 40 plus तो हम target हमेशा कितना रखते हैं? decent x 60 का score हमको सब papers में आना चाहिए तो 60 marks आ गए तो क्या होगा? 16 x 4, 240, cross हो गए दोनों targets? Yes Got it? CA course की timeline क्या होती है? तो आप आपका 12th standard कब दोगे? February 2025 उसके बाद May या June 2025 में क्या आएगा? आपका CA foundation का examination उसके बाद 8 months के बाद आप दे सकते हो कौन सा आपका CA intermediate का examination अगर आपने पूरे 6 papers मान के चलते हैं यहाँ पे दिये और पास हो गए तो आप तुरंत आपकी क्या कर सकते हो चालू? आर्टिकल शिप इन, say, August because result आने में एक देड़ महिना लग जाता है आर्टिकल शिप अभी जो है वो बन चुकी है दो साल की तो दो साल का आपका प्राक्टिकल ट्रेनिंग है आर्टिकल शिप है यू वोक वित अनदर CA और यू वोक वित बिग फर्म्स लाइक ओडिट फर्म्स होते है बिग फोर सुना होगा आपने अंसन यंग है, डेलॉइट है पीड़लीउसी है, के पीएमजी है तो यह टॉप फर्म्स है उनके साथ भी आप आप आटिकल शिप कर सकते है तो आट साव यू वोक उसके बाद यह होने के बाद आपको 6 मंस मिलेंगे फोर यूर स्टडी प्रिपरेशन तो आप अगर देखोगे मैंने आपको अभी अभी बोला अभी से लेके आपको कितना पढ़ना है 5 years अभी 5 साल स्ट्रगल करोगे तो उसके आगे क्या है यू किन द्रीम अफ लाविश लाइफ पट अभी मजे करोगे तो आगे क्या करते रहना पड़ेगा जॉब सर्च रोमिंग हेर इंड देर वट टू डू कौनसा कॉर्स करें आज नहीं सोचोगे तो 5 साल बात तो सोचना ही पड़ेगा क्योंकि पैसे चाहिए न आप जब तक आओगे उस स्टेज में जब आपको अर्न करना है क्या लगता है आपको कितने पैसे मिलने चाहिए मन्त के तो लिव लाइफ विच और पैरेंस आर गिविंग यू राइट नाओ वान लैक प्लस आ रहा है न कहीं कहीं से एक से दो लाग पर मन्त लगेगे तब जाके इतनी लग्जरीज अफोर्ड कर पाओगे खुश रखा है ना पैरेंस ने अभी तक तो खुशी रखनी है आगे बढ़ा के की नहीं विल यू बी एबल टो लिव इन लोगर स्टैंडर्ड लाइफ दैन वाट यू आफ तोडे जैसे कपड़े पहनते हो शूस पहनते हो बैक करी करते हो इससे कम ढ़ेल पाओगे नहीं तो खुद के लिए बनाना पड़ेगा उतना तब जाके क्या होगी सस्टेनबिलिटी प्रॉपर हो जाएगी you're not doing this for anyone else you're doing it for yourself because you need it today you are used to a luxurious life you need to maintain it further ac लगा रहता है room में तो अच्छा लगता है na तो वो ac afford भी तो होना चाहिए getting it so you need to dream high so you need to dream big उसके बाद ये basic registration के details है, आप अभी वह registration कर सकते हैं, class जैसे ही चालू होगा, उसके बारे में आपको brief दो है, वो दिया जाएगा कि कब-कब आपको registration processes करने हैं, once you register with the institute, you become a student of the institute, उनसे आपको study material ये सब आ जाता है, उनके programs वगरा, attend करने के opportunities आपको मिलते हैं, so accordingly for that, they charge you the registration fees, वो registration करके, fees पे करके, you can get associated with the ICAI, right, okay, अब इसके आगे, CA course के बारे में कुछ details देंगे हमको, सेनन सर, so let's continue, start करते हैं, एक स्टोरी से, okay, let's begin with the one story, per month, how much you want to earn, आपको ना engaging बनाना पड़ेगा, session को, अभी यहां से engaging चलेगा, अब आपको जवाब देना है, आप कितना earn करना चाहते हो per month, down the line 5 years, थोड़ा सा आप अंदाजा लगा लो, कितनी महँगाई चलेगी, अभी भी current situation में, 1 lakh per month का demand चल रहा है, minimum, आज से 5 से 7 साल आपको लगने वाले market में उतरने के लिए, how much you want to earn, anyone, 5 to 6 lakhs, per month, my god, इतना, अभी इसमें भी डल लग रहा है, हाँ, बोलो, बहुत है तब भी, अच्छा target है, 2 lakhs per month, 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh, 3 lakh, 2 lakh, 1 lakh, अब इससे कम तो नहीं है, 15,000, 20,000 कोई है क्या, ओ, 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 ठीक, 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 ओगे, let's see, उसके लिए आपन कर के आ रहे हैं, देखते आगे, स्टोरी में आगे बढ़ते हैं, आप सभी लोग एक बहुत बड़े businessmen हो, कौन हो, बहुत बड़े businessmen हो, और definitely आप कौन से field में हो, बताओ, for example, commerce field में हो, तो commerce के field के बच्चे आगे जाके पढ़के, और किस field में जाएंगे, मेली, finance, accounts, your department में जाओगे, कि आप mechanic, engineer, कुछ और बनने वाले हो, fan लगाओगे, TV लगाओगे, नहीं न, ओके, सब आप लोग businessmen हो, बहुत बड़े businessmen हो, काच की building देखते हो, न देखके और admire कहते हो, इसके अंदर चलता क्या है, इतनी लोग जाते हैं अंदर, क्या चल रहा है, right, सोचते हो कि नहीं सोचते हो, चलता है ना सबके दिमाग में, बाले बाड़ी high street में जाके देखते हो, यह building अंदर क्या है, अच्छा, इतनी बड़ी business है, आप लोग अभी इतना बड़ा business है, अब बताओ, आपको finance, उसके यहां भी finance, एक one of the most important sector होगा, उसके बिना तो कोई business, sustain नहीं कर सकता, अम्मानी ने कुछ भी किया हो, लेकिन उसको finance का पूरा knowledge, लेना ही पड़ेगा, कितना बड़ा कोई IT इंजिनियर बन जा, लेकिन उसको finance का detail, at the end of the day, लेना, ज़रूर ही है, चलो, आप सब भी, coincidentally, आप लोग कॉमर्स से हो, finance का information, आप बहुत बड़े business हो, इसी तरह की काज की building, बता हो, आप अपने finance department में, किसको appoint करोगे, financials देखने के लिए, नहीं, मैंने ही बोल रहा कोई, मैंने बोला क्या आपको, CA बोल ला है, बोलो ना, और भी कुछ तो है, MBA finance रख वाले न, MBA finance भी तो है, CA को क्यो रख रहा हो, खुद को आपको भरोसा नहीं है, MBA finance के उपर, अच्छा, B.com, B.b.a. वालोग तो छोड़ी दिया, उनको क्यों नहीं रख रहा हो, उन्होंने भी finance पढ़ा है, मतलब, बहुत important line है सुनना, आप एक ऐसा course करके, market में जाना चाहते हो, B.com, B.b.a, MBA, normal, एक ऐसा course, छोटा course आप करके market में जाना चाहते हो, कि आप उनकी जगह होते, आप खुद उनको न रखो job में, और आप चाहते हो, कि ऐसा course करके, आप market में जोरा, आपको क्या मिलनी चाहिए? जॉब भी मिलनी चाहिए, और जॉब के साथ क्या मिलना चाहिए आपको? पैसे भी मिलने चाहिए? और आज खुद आप जानते हो, कि मैं उस जगह में एक पॉइंट किसी को करता रहता, तो मैं खुद B.com, B.b.a वाले को क्या नहीं देता? जॉब नहीं देता. और फिर मोधी गॉवर्मेंट या उस टाइम के जो राहूल गांदी जी या जो भी गॉवर्मेंट रहेगी, आप क्या बोलोगे, क्या नहीं है उनके पास? जॉब और पॉर्चनिटी नहीं है. एजुकेशन सिस्टम में फ्लॉव है. आप लोग कौन से बोर्ड में हो? स्टेट बोर्ड में आ गए. था ना अच्छा एजुकेशन सिस्टम? ICSE बोर्ड था, CBSE बोर्ड था, क्यों छोड़के आ गए स्टेट बोर्ड में? और बोलते हो, है ना अच्छा एजुकेशन सिस्टम? आप खुद नहीं पढ़ना चाहते हो. क्यों आए हो 99 नहीं 100% सब का एकी आंसर? बताओ क्या है? बोलो, बोलो, असलियत सामने आती है तो कड़वा लगता है. बोलो, क्यों आए हो स्टेट बोर्ड में? अरे बोलो, इजी है, आ रहा है ना वाज? हम आगे कभी सुनना, हम मेहनत भी नहीं करना चाहते हैं, तकलीव भी नहीं हो और पैसे भी बहुत कमाना चाहते हैं. कैसे काम चलेगा? जितने मैंने अभी सेंटेंस बोले हैं, सब का रिफरेंस आएगा. चालू करते हैं, आपके स्क्रीन में है, जो आपको दिख रहा हूँ, why to choose CACS या और कोई भी बड़ा कोस, और मैं ये भी बता हूँगा, जो लोग ये dancer, singer है ना, मैं उनके साथ खड़े रहूँगा, आगे बने रहे ना, सबसे पहले बात आती है, syllabus की, कॉमर्स में हो ना, direct tax, income tax, जिसको बोलते हैं, GST, indirect tax, custom, यही सब आने वाल है न, financial management, ठोड़ा सा FM वगड़ा, आप जिनको पता हो, finance का आएगा, लेकिन syllabus will remain, same, पहला point वही है syllabus, आप चाहे BCOM करो, BBA करो, MBA करो, BBA, CA करो, कोई सा भी course करो, चाहे CA करना, CS करना, चाहे even आपका 11, 12 कर रहे हो, आप commerce field में हो, तो syllabus will, same, syllabus क्या रहने वाला है, same रहने वाला है, भरोसा देखना है आपको, CA Institute के website का है, यह last में उसका reference है, copyright किसका है, CA Institute का है, अभी देखो, मैं आपको न 11 का syllabus बता रहा हूं, न 12 का, मैं किसका syllabus है, फिल से बो, CA का है, मैं लिखते जा रहा हूं, भरोसा करना, के पहले, नाम क्या हुआ करता हो था, principle and practice of accounting हुआ करता था, लेकिन आपके 12th और 11th की book का नाम क्या है, bookkeeping and accountancy है, CBSE में सब जोगे अलग है, आपका normally बोल देते हूं, comfort, comfort, क्या बोल देते हूं, accounts, देखते हैं, अंदर chapter का नाम भी देखते है, theoretical framework, यह नाम नहीं है, आपका, सबसे पहले देखो, scope of accounting, accounting concept, revenue expenditure, capital expenditure, यह कहां बढ़ा है अपने, कहां बढ़ा है अपने, 11th standard का, first chapter, accounting process, देखो क्या लिखा है, double entry book, keeping system, journal, subsidiary book, cash book, format, posting, यह कहा है, journal, ledger, trial balance, उसके बाद, trial balance, rectification of errors, बोलो कहा है, 11th, bank reconciliation statement, 11th, यह एक chapter छोड़ना, छोड़ा सा part है, यह भी आपके 11th standard और 12th standard दोनों में cover होता है, मैं बताऊंगा, depreciation, bill of exchange, मेरी बात माल लो, 12th, final accounts, 11th, not for profit, 12th, second chapter है, 12th का, incomplete records, किसको बोलते हैं, single entry, कहा है आपके, 11th, partnership, 12th, जिसके अंदर admission, retirement, और death आए जाएगा, company account, जो 12th का last chapter है, क्या नाम है उसका, shares, देखो लिखा है, shares, debentures, ओके, यह कहां आता है, आपके 12th standard में, तो आपको क्या लगा, CA में क्या rocket science पढ़ाई जाएगी, कैसे space में जाया जाता है, आपको क्या लग रहा था, syllabus will remain same, what is going to be change, second point, जोल्दी से बोलो, second point है, क्या change होने वाला है, क्या change होने वाला है, difficulty level will change, depend upon the, and just, जैसे जैसे, फिर से, बीच में interrupt कर रहा हूं, जैसे जैसे, difficulty level बढ़ेगी, वैसे वैसे आपकी income, respect, इज़्ज, शौरत, सब कुछ बढ़ने वाला है, आप जितना easy, CBSE की student को बढ़ेगी इज़्ज से देखते हो, क्यों देखते हो, ICSE बढ़ेगी और इज़्ज से देखते हो, क्यों देखते हो, विचारा महनत करता है है दिन रात, अपने आप respect आ र पहुता जाएगा, Bcom BVA में तो बस आदी रात को पहुंच जाना, पांच बजे सुबह उठके बस थोड़ा सा पढ़ने न, और पहुंच जाना exam में, और वहाँ पास, जैसे आप 11-12 में confidence से बोलते हो, दम है तो fail करके दिखाओ, वही Bcom का हालत है, दम है तो fail करके दिखाओ तब भी न, बहुत लोग के बहुत दम है, बहुत मैनत करते हैं, रात रात भर पूरी web series देखते हैं, तब जाके वह fail हो पाते हैं, होते हैं, Bcom में भी आप fail करना, जाना किसी college में, आपके भी college में रहेंगे, BMC, जो भी college हो, जिस दिन result लगने के बाद एक form होता है, re-examination क जाना, उसकी line देखना, you will shock, आज अब जाके देखना, observe करना, time आ रहा है, इतनी लंबी line लगती है, मतलब इतने काबिल देश में लोग हैं, कि मतलब Bcom में भी fail हो जाते हैं, और fail होने का reason, आप सुनोगे, you will again more shock, मतलब माहितिस नहोता, मेरे को पता ही नही था कि एक्जाम समझ में आ रहा है कि इतने तो 50% तो यही वाले रहते हैं, चलो next आते हैं, sir, चलो यह Bcom की आप बात कर रहे हो, sir, एक काम करते हैं, Bcom ही कर लेते हैं, किसी के तो घर में बड़े brother, sister, elder रहेंगे, नहीं है, हम ही राजा हैं घर के, हम ही राजा हैं, किसी के तो गलती से होंगे कजिन होंगे, क्या आप पूरे दुनिया के राजा हो, हैं किसी के brother, sister, college में हूँ, senior college पहुच गया हूँ, anyone, हाँ, बो, कौन से अभी college में है, COEP, अच्छा, इंजिनिंग कर रहे हैं, पहले साल की fee बोलो, एक साल की बोलना, इनको साल की मत बताना, डर जाएंगे, एक साल की MBA से दोनो साल के, हाँ, दोनो साल का है, MBA कर रहे है, MBA कर रहे है, MBA, हाँ, बोलो, fee, बोलो, 3,000, I guess, 3,000, बोलो, कोई B.com माला है, किसी के brother, sister, B.com कर रहे हो, किसी के आज़ पड़ोस वाले, आप ना अपने college में जाना, चाहे आप कितने भी government college का नाम सुने हो, या कोई private college का, minimum 30 to 50,000 fee है per year, एक साल की fee सिर्फ 30 to 50,000 है, आप BBA कर रहे हो, तो वो 80,000 पहुंच जाता है, BBA के साथ CA जोड लिया, Chartered Accountant नहीं बिटा, BBA, BCA बोलते है उसको, Business in Computer Application, Bachelor in Computer Application, fee कितनी पहुंच जाएगी, 1,50,000, per year की बात कर रहा हूं, उसके बाद exam fee, re-examination fee, practical fee, इतनी fee रहती है कि पूछो मत, कि मैं बात कर रहा हूं सिर्फ 1 year की, आप किसी भी government college में चले जाओ, या कोई private college में चले जाओ, सब की fee यही हो चुकी है, मैं बात कर रहा हूं किसकी, एक normal course की, so, पैसे तो बहने वाले है, खून की दर है, अभी बात करते हैं, CA में क्या fees लगती है और क्या हाता है, institute की registration fee, जस्ट मैं ने थोड़ी दिर पहले आपको refer दिया था, 9800, जो की, एक magazine आती है per month, उसको include करके, नहीं तो 9200 है, 18000 intermediate की है, सुनते जाना, 22000 CA final की है, और यह जो 85000 सा, इसका total तो 85000 होता नहीं है, इसके बाद IT training, GMCS, आपको personal, soft skills, सब सिखाया जाता है institute की तरफ से, समझ में आरी बात है, वो total करके भी कितना आता है, और यह कितने साल में, 4-5 साल के अंदर आपको split करके अराम अराम से दिना, अभी थोड़ी ना CA final fee पे करनी है, अभी थोड़ी ना inter की पे करनी है, अभी सिख आपको कितना है 9200, this is the fee, total maximum कितना जाएगा, 85000 is the maximum amount, second बात करत क्लासे हैं, देखो, रही बात मैं अपनी बात बता देता हूँ, मैंने कोई initially मेरे को कोई कोचिंग क्लासे नहीं मिली थी, ठीक है, वो अपन स्टोरी अलग से सुनेंगे, खुछ से पढ़ा है, तो पहले तो आपके पास तो इतना बड़ा guidance है, ठीक है, खुछ से पढ़के मार्क सुनोगे तो आपके system में error आएंगे, अकाउंट के दिवाने, चलो, कोचिंग लासे, फी मैक्सिमम आपका 1,50,000-2,000,000 तक चली जाती है, इनिशल लेवल में जाद रहती है, उसके बाद आप जैसे जैसे आगे जाओगे तो आपको इस समझागे, अच्छ बस इतना competition कितना जा रहा है आपका 2,50,000 के आसपास जाने वाले आपकी, टोटल ये कितनी बात कर रहा हूं, तीन से चार साल की फी भी बात कर रहा हूं, आर्टिकल्शिप, मैं, E.N.Y, अंसंड यंग, मुंबई, दादर, इस्ट, दी रूबी के 13 फ्लोर में में लगी थी, पहले मंत की stipend को जज़ करेगा, जिनको पता है वो नहीं, Yes, 10 years back, 15,000, first month का stipend था, next year होने वाला था 20,000, उसके बाद था 25,000, And, आपको age उस टाइम जज़ कर पाओगे क्या, मैं 16 प्लस था उस टाइम बस, हाँ, अपना education system उसके बारे में history है, बहुत जल्दी हो रहा था, ठीक है, 17 साल से पहले, 8-8 दूर की बात है, उसके पहले मैं आठकर शिप में पहुँच चुका था, अठकर उसके पहले ही, अरे, मैं 21 साल के पहले मैं तो जब इंस्ट्यूट का जो एक रूल है, 21 साल के पहले आपको डिग्री मिलती है, कितना भी पास हो जाओ, मैं आपको यह बता रहा हूँ, पढ़ने वाला अपने अपने टाइप का रहता है, अपने अपने तरीके से रहते है, में इंपोर्टेंट यहां बटको अभी नहीं, यह मैम के कहने पे मैंने यह मिनिममम 6,000 पीस पर मंद रखा है, मैंने बात किया बिक फोर, क्यों नहीं जाओगे आप लोग बिक फोर, वहां की लाइफस्टाइल, वहां के लोगों को देखके, अरी जब 25,000 रुपर 16, 17 साल की उम्र में, जब आपके 18 साल की उम्र में जब आते हैं तो अपने आप लाइफस्टाइल ना, ऐसे करके बोलते हो, मैं आ रहा हूँ, समझ मैं आ रहे हैं, सो मैं आपने बोला, मिनिममम रखो, कि मार्केट में छोड़ी छोड़ी फर्म में गए आप, मिनिममम 6,000 रुपीस पर मन्त मिलेगा, मिनिमम, कितना हो जाएगा, 2,16,000, 15,000, 20,000, 25,000 से कैलकुलेशन मत लगाना, नहीं तो पता च हम CA, तो उसके उपर तो बहुत बड़ा ग्यान है मेरा, नहीं भी बनोगे, ना CA, तो आप जिस फर्म में काम कर रहा हो, वहां आपको 6-8,000,000 रुपे पर यर का पैकेज मिल जाता है, नहीं बनेगे CA वाले तो साइडी हो जाना, वो तो मेरे से कोश्चन ही मत करना, यह आप आपको मिलगे, आप compare कर सकते हो, आपको कोई BCOM में, अब BCOM की मैं ट्रेनिंग की बात करता हूँ, यह आर्टिकरशिप है ना, BCOM की ट्रेनिंग मेरा एक student है, initial batch का student है, उसको कॉलेस में MBA कर रहा था, बोला कि तीन महीने की उसको क्या करना है, अपरेंटिंग करना है, उसने पूरा इधा उधा सोस लगाया, बात किया, ट्रेनिंग बोल दो ना, कोई भी कोज की, इंजिनिंग से लगे किसी भी देश की कोई भी कोज की ना, सब लोग क्या ढूणने लगते हैं, वर्ड बोलो, जुगार, मेरे चच्चा का हो, पपा का हो, काका का हो, मैं कहीं से बना के दूँगा, साथ दिन का भी पैसा नहीं दूँगा, बन्दा बहुत खुश है, घर में फोल लगा लगा के बता रहा है, मेरा जुगार हो गया है, सिर्फ साथ दिन जाना है, तीन महीने का मेरा को सर्टिफिकेट मिल जाएगा, MBA का, ये है दुनिया की आर्टिकर्शि कभी भी वो, कभी भी वो अपनी फर्म में पहले जाने नहीं देते उनको, दूसरे फ्रेंड की फर्म में भी गया है न, फ्रेंड का भी डैड रहेगा न, जानता है मेरे फ्रेंड की बेटी है, टाइमिंग जो आने का है, जो जाने का है, कोई उसको लिबर्टी नहीं मिलती एक्स्ट्रा कोई एक्स्ट्रा लीव नहीं मिलती कि बुले कि एक्जाम की प्रिपरेशन कर ले और मैंने तो देखा जहां मैंने आई कर शिप बाद में और आगे की की ना उसकी खुद की बेटी उसी फिर्म में थी आने का टाइं जाने का टाइंब और एक फ्रेंड है उसके डैट उस से ओवर टाइम उपर घर है चल्ड वो क्यू करते हैं ऐसा अत्याचारी बाप क्यों बन जाते हैं वो पिता है मालू मैं आपको, उनको पता है, असली लर्निंग कहां पास है, मालू मैं आपको, वो आर्टिकरशिप के अंदर है, इसलिए वो कभी स्किप कर नहीं करने देते हैं, चीजे समझ में आ रही है क्या, और ये एक के साथ नहीं है, मल्टिपल फ्रेंड्स है, मैं लाइन से अलतियाचारी निकले, सब ऐसे कूट आते हैं ना, फिर वो अपनी मन की भढ़ास निकालते रहते हैं, तो पता चलता है, चीजे, बोलते हैं, तेरो को कहा है, तो तो रात के बाद दो बज़े तक भी काम कर से, अरे यार हम लोग ने भी रात के चार चार बज़े तक काम किय कोई बोलता नहीं है, आटोमेटिकली करते हैं, इतना कामी होता है, और मज़ा भी आता है, ऐसा नहीं है, किसी ने बोला है, हंटल लेके बैटा है, नहीं तो आर्टिकरशिप में हमको कैंसिल कर देगा, हमको कोई फेल कर देगा, ऐसा कुछ नहीं है, nothing is like that, okay, next आते हैं, आपना 12 में 80% के बिलो लाके हिमत करके दिखाओ, और एक कॉलेज में एडमिशन लेके दिखाओ मेरे को, कितना परसेंटेज बोला है, मैं तो बोल रहा हूं, 90 के बिलो लाके देखो, और किसी भी कॉलेज में जाना और एडमिशन ले लेना, आप बीकॉम का एडमिशन भी आपको नहीं मिलेगा, I am talking seriously, आपको B.com का भी admission नहीं मिलेगा, आपको सीधे क्या लगने वाला है, donation, आपको मजाक लग रहा होगा, सिर्फ B.com में ही 12th का percentage देखते हैं, और बाकि सभी courses के लिए क्या होता है, मालूम है आपको, बोलो जल्दी से, entrance exam होता है, और आपको तो पत केस में तो हसदा, फ्रोड़ा सा, पैसे तो दूर की बात है सा, पहले जॉब तो देदे वो, राइट ना, CS और CA की definitely सिफ जॉब नहीं होती, आगे चलके मैं next slide में आपको बताने वाला हूँ, जिंदगी का असली मजह होते हैं, दुनिया में आप कुछ भी कर सकते हो, कुछ मिनिमम आपको कितनी स्टेडी करनी है, फाइव यहस की, उसके पहले 2.5 यहस में CS होता है, और कितना, 4-4.5 यहस में आपका क्या हो जाता है, मैंसम 3.5-4 यहस में हो जाता है, आपके दोस्त वगरा कहीं कुछ भी पढ़ रहे होंगे, कितने भी आपको अटेम भी लग गये, तब भी 5 साल के अंदर आपका भी हो जाएगा यह, रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट एक बहुत बड़ा अच्छा टॉपिक है मेरे लिए, पहले सैलरी आपके लिए कल्कुलेट कर देता हूँ, सैलरी में किसी को डाउट है, मैंने बोला है, मिनिमम मिनिमम सैलरी रखो, कोई कि किसी प्रकार का ऐसा ना दिखे, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, रियल लाइफ में, बिग 4 में, यदि आप एक आर्टिकर शिप करते रहते हो, तो यह तो मिलता है, मिनिमम 10 से 12 रुपीज आपको पैकेज लगता है, फर्स्ट, जैसे ही सी यह बन जाते हो, मिनिमम, मिनिम मिनिमम आपको बताता है, मैं पहले से क्लियर कर देता हूँ, मैं अभी के करेंट सिचुएशन की बात बता रहा हूँ, और आप बिग 4 में जाने वाले जो आर्टिकल्स होते हैं, उनको ही देखके आप पानी-पानी हो जाओगे, जैसे ICSC Board के एक student bus से जैसे उतरता है, तो आ confidence, body language, सब amazing होता है, अभी बैठने के आपके तरीका कोई ऐसे बैठर कोई ऐसे ऐसे कर रहा है, ऐसे ऐसे कुछ खा रहे हैं, कुछ लोग ऐसे ऐसे कर रहे हैं, you can't believe, यदि आपको देखना हो, धोनी को पता था क्या आगे चलके वो Captain बनेगा, World Cup जीता के लाएगा, उसको तो लग नहीं रहता है, उसका क्रिकट में करियर है, अब तो मूवी देख लिए आप लोग ने, आप काम करना घर जाके ना, जितने भी आपके पुराने सारुक खान, अमीर खान, सलमान खान, जितने लोग को आप एडमायर या देखते हो, अमीर खान यहां से पैंट पहनता थ नहीं है भरोसा ना, आप पुरानी इमेज देखना, वो कितनी मूवियां उनकी इनिशली जो सलमान खान वगरा किया है, हम साथ साथ हैं और आल, देखना कहां से पैंट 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 रहे हैं, क्या दिखते हैं, लुकड़े सुकड़े से, पहली दिन से नहीं रहते, आप तो कभी ओवरकम आने वाला है, इस समय से, आपकी अभी कोई मिस्टेक नहीं है, लेकिन वैसा काम उनको करना पहले आपको भी पढ़ेगा, उतनी मेहनत करनी पढ़ेगी, ओके, नेक्स आते हैं रिस्पेक्ट में, कुछ दिख रहे हैं गया, माल लो, ये आपके घर का रिमो को गिरा देना, मेक शूर कि सामने आई नहीं तो बाबा होने चाहिए, इसको कोई उठा के नहीं देखेगा, कि ये तूटा है, चल रहा है कि नहीं चल रहा है, आपको इतनी गालियां पढ़ चुके होगी, इतनी रिस्पेक्ट मिल चुके होगी, कि पुरानी जितनी भी इत यहां से निकाल निकाल के ना लाया, कभी पढ़ता लिखता नहीं, जब देखो टीवी देखता रहता है, टीवी तोड़ता रहता है, हमारा नुकसान कलता रहता है, इतनी हो लगें, क्यों मैं इस घर में पैदा हुआ, कानों से खून निकलने लगते हैं, उसके बाद आपक पढ़ाई लिखाई कलता नहीं, कुछ नहीं, सब तोड़ता रहता है, और कॉमस लेके तो पहले ही आपने गलती कलती है, जिंदिगी के असली मज़े लेने तो इसलिए आपने कॉमस ले लिए, तो एकदम रखके सुनाएंगे, साम को सोचो बाबा आने वाले रहेंगे, तो आप B.com, BB और MBA कर रहे होंगे तो कभी मत गिलाना घर में, भाई, आपके कान, आख सब जगे से खुन निकाल दिये जाएंगे, इतना सुनाया जाएगा कि मतलब जिंदगी मिरना लायक को कुछ करना ही नहीं था, इसलिए मेरे घर में यही नसीब में आया, यह तोड़ रहा है, टप्रियों में रॉंडों साथ घूमता रहता है, घूमती रहती, भाई, कानों से खून निकाल देंगे आपके, तो B.com, BB और MBA करते वक्त रिमोट घर में कभी नहीं किरानेगा, अब मैं इजजत की बात बताता हूँ, पहले आज घर में जाना, जो लोग ने कभी-कभी ऐसे बात ही नहीं कि, हाई, असवाटा दे मला कि, आज सीय कर लेते हैं, सीय कर लेता हूँ, वो ऐसे करेंगे, वो कुछ कर रहे हूँ, क्या, क्या बोला, वो पहले ही इंस्टेंस में शॉक हो जाएंगे, सिर्फ आप मार्केट में बोलो कि आपने सीय की क्लासिस लगाई, आ आप पॉइंट ऑफ डिसकशन बन जाओगे, सोसाइटी में, फ्रेंड्स, रिलेटिस में, आप ये फाउंडिशन क्रैक सिर्फ कर लो, आपके टेबल में, आपके खुद के माबाब सौतले टाइप के लगने लगेंगे, रीजन क्या है, इतनी रिस्पेक्ट टेबल में आप आपके साथ, वो आपके पसांत लाइफ टाइम होगा, समझ में आ रहा है, जब रिमोट, CA Foundation क्लियर करने के बाद रिमोट गिराना, आई बोलेगा, अरे, ला दे, कुछ नी हुआ है, मैं बोल दूँगी, मैंने गिरा दे, मेरे से गिर गया, कोई कुछ नी बोलेगा, सुनना तूट भी जाएगा, तो आई बोलेगी, मैं बोल दूँगी, मेरे से गिर गया, सुनते जाओ, ब्रदर आएगा, अरे, तू क्या टेंशन ले रहा है, ऐसे कितने रिमोट आ जाएगे, मिलता है, मेरे को पता है, बाब आएगे, अरे, रिमोट ही तूटा है, टीवी तोड़ दे, दस टीवी लेके आएगे, अभी आप सीए बने हुए, नहीं हो, और ट्रस्ट मी, यह आपने थोड़ा सा टेंथ में देखा है, मेरे साथ भी हुआ है, मेरे साथ भी हुआ है, समझ में आ रहा है, रिस्पेक्ट, अभी सीए बने हो क्या, नहीं, तो रिस्पेक्ट के बा आप देश के अंदर हो, दुनिया के अंदर हो, करने के बाद, पैसा, इज्जश, शौरत, कॉन्फिडेंस, यह सब एक साथ आता हो, एक भी कोर्स बता दो, मैं सबसे पहले जाके करूँगा उसको, उसको, है आपके पास जवाब, डॉक्टर था, गया आपके पास से ऑप्शन सीए करने के ही, आपको कोई ना, आइफिल टॉवर के सामने जाके सेल्फी नहीं दालनी है, तो आपको लाइक आएंगे, आप न ऐसे चड़ा पहन के भी ना, शौर्ट पहन के फोटो दालोगे, तो भी आपके फोटो में लाइक आएंगे, जब आप क्या रहोगे, चार्ट से बीकॉम लगाएंगे, बीकॉम महेश, देश में अंदर दो ही लग रहे हैं अभी तक, डॉक्टर बोलने में मज़ा आता है, और सीए बोलने में मज़ा आता है, रिस्पेक समझ में आ रहा है, एक ऐसा कोस, डॉक्टर के साथ भी ना, जिन्दगी पर रख, एक और इंपो कितना भी बड़ा सर्जन हो गया हो, जाओंगे आप, मैं नहीं जाओंगा, करवालो का अपनी सब्जी, ब्रेन सर्जरी होड़ी तुमारी, एक एक लौता कोर्स है, जहां पास आपको पहले दिन से इज़्जत, जिसको अपन रिस्पेक्ट बोलते हैं, पैसा बोलते हैं, शौरत बोलते हैं, खुशी बोलते हैं, सब एक साथ आएगी, और घर वालों से यह दिया, आपको रिस्पेक्ट मिल गए ने, समझ दो, क्या बोलें, बात सही है कि नहीं है, घर वाले घर में तो आपकी क्या लगी रहती है, मेरे को पूछो मत, आपको खुद पता है, आपको खुद रिमाइंड आते होंगे, कि आप घर वाले, हाँ बात तो सही, अभी घर भी जाएंगे, तो शक बड़ी निगाउं से देखते ह कि आपको देखा जाता है, बोला था, क्लास जा रहा हूं, लेठ हो गया, कितने शक बड़ी निगाउं से आपको देखा जाता है, चलो, जादा बोलने की ज़रुवत नहीं है, अब आपके मैं आता हूं, कि सर्च ये गल्ती से बन गए, कुछ लोग चल रहे हैं आभी, फेल पॉइंट है, कि आपको पता है, ये CA Chartered Accountant नहीं है, the Institute of Chartered Accountant of India है, जो की governed होता है, CA Act 1949 से, किस से governed होता है, CA Act 1949 से, इसका जो discussion होता है, यदि कोई policy, नया education system, नया कुछ चेंज करना है, तो कहा होता है, मालूम आपको, कहा discussion होता है, anyone, Act के अंदर changes लाना है, तो कहा discussion करना पड और university कहां की होती पता आपको, किसी city या state की होती है, state permission लगता है, और उसका discussion लेकिन university के अंदर ही होता है, एक बार permission मिल गई, तो उसके बाद आप अपने घर में बैटो, समझ में आ रहा है, next आपको बताते हैं, Chartered Accountancy course के दम क्या है, शाक टैंक के major जितने भी आज तक, जो जज आए हैं, वो कौन रहे मालू मैं आपको, Chartered Accountants से, अमन, गुपता, बोट, सब के जेब में होगा, right, कुमार मंगलम बिल्ला, next आपके आ रहे हैं, प्यूज गोयल जी, शुरेश परभ, प्रभू, जो आपके top politician, ministers हैं, अभी भी उनकी कितनी respect है, इसके नीचे आपके श शेकर कफूल जी थे, वही producer थे, Chartered Accountant, next, मोदिलाल, उस्वाल, राकेश जुन्जुन्वाला, अभी राकेश जुन्जुन्वाला ने रिसेंटली अब नहीं रहे, लेकिन आपको, क्या launch करके दिया बताओ, अकाशा या लाइन्स, अधि मैं यह क्यों बता रहा हूँ, there is no limited in Chartered Accountancy Course, अब मैं आपको आर्टिकर्शिप की बात बताता हूँ, कि इतना आर्टिकर्शिप में सीखा है, कि हर मेरे पास जो क्लाइन्ट थे, सभी के सभी manufacturing unit थे, टाय इंडस्ट्री, पेपर इंडस्ट्री, क्लोथ इंडस्ट्री, कैमिकल इंडस्ट्री, कुछ नहीं छोड़ा, यह मेरा personal interest था, कुछ लोग होते हैं, office से बैट के audit करते हैं, अपना office नहीं, factory में जाके, offices में जाके audit करके आते थे, सब देखा हैं अपने, यह interest होता है अप अपने सिर्फ अभी यह कौन सी तिल्गी वाली में नाम क्या है उनका, सबको पता होगा, अब्दुलकरीम तिल्गी, तब आपने स्टाम पेपर प्रिंटिंग का देखा होगा, प्लेट होती, मशीन होती, अपने यह से दस साल पहले ही ना जाके, नोट प्रिंटिंग कैसे ह होती है, पूरा सिस्टम और पूरा अंदर से डिटेल में देखके आया हूँ, और यह सिर्फ ना मैं तब चार्टर अगांटिंग नहीं था, बात कर रहा हूं तब जब मैं आर्टिकर्शिप में था, यह आपके अंदर पावर आती है, आपकी उपर का भरोसा सिर्फ आप क् जब आपके फ्रेंड जो बीकॉम, BBA, MBA कलते रहते हैं, यहाँ वहाँ भागते रहते हैं, यहाँ वहाँ इवेंट कलते रहते हैं, यहाँ वहाँ वह टाइम पास कलते रहते हैं, कटता रहता है, तब तक आप क्या कर रहे होते हो, देश के और दुनिया के बड़े-बड़े लोगों से और बिजनसमें से आप मिलते रहते हो प्रोन और आए जर्नलिस्ट है मैं इनके किसी के बारे में भी कितना भी बोलू कम है नेक्स्ट आते हैं एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इस प्रॉब्लम मैंनी पीपल पैनिक तो फाइंड चार्जर बिफोर देर फोन डाइस घर में आपके 2% और 5% बैटरी बताओ कैसे करते हो आप लो एक बार बताओ कौन बताएगा करके बताओ चार्जिंग खतम होती रहती है तो कैसे भागते हो बट यूद नाट पैनिक तो फाइंड पर्फेक्ट करियर बिफोर योर ड्रीम दास कभी इसके बारे में सच किया है कुछ सोचा है क्या करने वाले हो इन डीटे prim जिसके कबी 7-10 किया यह हूं कि नई उसके बारे में कोई भी yeah read it once again कि एक और केस आता है कि बच्चे सोचते हैं बहुत सारे को आपने सुना होगा सीनियर सोंगे हमको यह पता होता ना यह सब चीजे किसी ने पहले बताई होती बच्पन में तो हम यह कर लेते हम भी कर लेते सीए हम भी कुछ बड़ा करते दुनिया में अब तो हमारा टाइम चला आप तो कम से कम अपने आपको इस मामले के लिए इस पॉट टॉपिक के लिए भी नहीं कोश्ट पाओगे ब्लेम नहीं कर पाओगे बिकॉस आज मैंने आपको सब बता दिया है कि आपको लाइफ में कुछ ना कुछ तो बड़ा करना ही पड़ेगा तब जाके आप सक्सेस् यहां से हम जाएंगे सचाय पिएंगे साम तक में हो गया और मॉर्निंग तक माक्सियूम रहेगा सर सब कुछ अंदर वाश्रूम गए ब्रश किए और बाकी उसके बाद सब फ्लुश उसके बाद हमको याद नहीं आता सर इमेजिका जाने का प्लैन हो रहा था हमारा नेक्स सो लिसन लर्न टू लिसन सम्टाइम्स ऑपरच्री नॉक्स वेरी सॉफ्टली ऐसा नहीं हो जाए समय निकलने के बाद आप खुद को बोलते रहो कि हमने यह क्यों नहीं किया अब मैं आपको बोल रहा हूं कि कुछ लोग ऐसे बोलेंगे कि सर हम डांसर बनना चाहते हैं हम सिं यहां ऐसे इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि सिर्फ सिय हम पढ़ा रहे हैं तो हम सिय ही कर लो मैं आपके पैरेंट्स के साथ खड़े हो जाऊंगा बोलने के लिए कि हां इसको सिंगिंग, डांसिंग, क्रिकेटर जो भी आपको कुछ लोग का पेंटिंग, डिजाइनिंग, आ अच्छा है, अब एक और पॉइंट रहता है, सर, सिय में फेल हो जाते हैं जो भी है, एक डर है, मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूं, अपने आपको एक ट्राय तो दो, बनो ना बनो तो एक डिफरेंट पॉइंट है, एक कोशिस तो करके देखो, बन गए तो सात्वे आस एक डायलोग सुना होगा, काबिल बनो, सकसेज आपके पीछे कैसे आएगी, बोलो, मैं नहीं बोल सकता है, समझ में आ रहा है न, जिनको आ गया, जिन्होंने ठीक से मुवी देखी है, तो वेल और गुड, सो काबिल बनो आप, काबिल बनने के लिए मैं बोल रहा हूं, सिय का नॉलेज गेन करने के लिए, सिय करने के लिए आपको करना है, जो नॉलेज आपको मिलने वाला है न, अनकम्पेरेबल है, अब आपको मैं एक्जामपल दे देता हूं, डारेक्ट टैक्स की बुक ऐसी रहती है, ऐसी कितनी बुक रहती मालू मैं, आर्ट बुक रहती है, ऐसी थप भी लगती सिफ एक सब्जेक्ट सिफ सीए फाइनल की और उसमें मैं क्यों डरा हूं नहीं अरे क्यों डर रहे हो तुम लोग जब नर्स्री लकेजी यूकेजी में थे और फर्स टेंड में पहुंचे थे आई दावी आणी बारवी डिफिकल्ट असल ना काई काई से किसी ने पूछा था किसी ने पूछा था किसी ने पूछा था कि आपको फर्स टेंडर सेकेंड सेंडर में एक बार स्कूल में डाल दिया तो आपको आपका टार्गेट सेट हो गया प्रोसेस में फ्रिट हो गए पाइपलाइन में आ गया कि हाँ फर्स से सेकेंड में जाना ह एक थी science की, एक थी commerce की, कुछ लोग commerce में चले गए, कुछ लोग science में चले गए, आप आई हो commerce में, commerce के बाद pipeline ऐसी open हो गई है, आपको समझ में यहाँ, समंधर है, करना हो, जो करना हो, करो, अब मैं बोल रहा हूँ, इतनी सारी pipeline है, एक सही pipeline में, सही process में अंदर चले जाओ, अपने आप क्या निकलोगे, जैसे आप first standard में अंदर आये थे, आप 12 करके निकल रहे हो, वैसे ही आप क्या करो, एक अच्छे कोस में अंदर आ जाओ, एक अच्छे इंसान और successful businessman और woman बन के निकलोगे, आप क्यो टेंशन ले रहे हो, महनत आपको टाइम पास करने में भी लग दूसरा, आप पढ़ाई करने में unknowingly, जब साथ में सब बैठोगे, सब करोगे, एक leader के आगे चलोगे, या leader के पीछे चलोगे, आप पढ़ते जाओगे, पढ़ते जाओगे, आपको भी नहीं पता चलेगा कि आपने इतना सारा course कब पढ़ लिया और आप कब C.A. बन गए time सब का जाने वाला है, 5 साल आपके जिन्दगी से आपके भी जाने वाले हैं, और जो नहीं करने वाला है, C.A. उसके भी जाने वाले है, अब आपको आगे 5 साल जिन्दगी के असली मज़े लूटते हुए करने है, कि पढ़ाई करते हुए करने है इसलिए एक और शब्द बोला जाता है बहुत अच्छा वर्ड है यह अगले पास साल आप राजा की तरह एकदम घूमो फिरो एश करो और बाकी बचवी 40 साल की जिंदगी ना गुलामों की तरह नौकरों की तरह नौकरी कलते हुए दूसरे की काट देना कोई गाली भी दे द और स्विच करना है ठीक है आगले महीने साय तक मिल जाएगी तब तक का आगले महीने का इमाई कौन पे करेगा इसलिए बोला गया है ये 5 साल राजा की तरह ना जी के ये 5 साल एक नौकर साही की तरह जीओ एक दम एफर्ट्स लगाओ इतनी महनत करो कि बाकी बची हुई जिंदगी जो 40 साल है ना राजा की तरह जीओ तो आपके पास दो ओप्षन है ये 5 साल आपको कैसे जीने जैसे आपके ये एक साल गायब हो गए, सबके गायब हो गए, गायब हो गए, गायब हो 11, 12 भी गायब होने वाले है, पता नहीं चलेगा, आपको इंगेज कर दिया जाएगा, ये assignment है, ये test है, ये unit test है, ये टर्निमिनल है, ये prelims है, ये दिवाली है, खतम, ये आज revision बैच है, ये बैच है, व यहाँ पहुंचने के लिए महनत कर रहे होगे, तो कैसे तो करके पहुंच जाओगे, नहीं भी पहुंचे तो जो नहीं बन पाए, यहाँ तक पहुंचे रहोगे, आपने टार्गटी इतना लोवर सेट कर दिया, पहुंच भी गए, तो क्या मिलने वाला है, पहले तो उनके पीछे हंटल लगा रहता है, वो चाह नहीं पीते हैं टपरी में, वो मुवी को नहीं जाते हैं, वो ट्रिप को नुरावला और खंडाला घूमने नहीं जाते हैं, आप से जादा मज़े करते हैं, उस वक्त ना उनके अंदर ना सैटिस्फेक्शन होता है, किस चीज का हम कुछ अच्छा कर रहे हैं जिन्दगी में, पढ़ाई करने के बाद खुशी मिलती है कि आज हमने इतनी पढ़ाई कर दी, नहीं मिलती क्या, गलती से आपने जिन्दगी में कभी भी पढ़ाई की हो, पढ़ाई करने बाद नहीं, आज बढ़िया पढ़ाई हुई, मिलती कि देखो हमसे गलती से मैं सही रास्ते में आ गया कि हमको भी बताने वाला कोई नहीं था कम से कम आपको तो बताने के लिए है लोग कि सब्सक्राइब से अब तो सब ऑनलाइन हो गया है वहां पस ऑप्शन आता है कौलिफिकेशन के लिए स्पेशल कॉलम आता है सीए एपियर्ड सीएस एपियर्ड बैंकिंग उनका कोई बैंकिंग का कोई एक्जाम नहीं लिया जाता सिर्फ आप इंटर भी पास हो ना आपको ऐसे रेट कारपेट विछा के बुलाया जाता है मालूम है कि आपने नॉलेज गेंड किया है आपको सीदे सीदे एसिस्टेंट मैनेजर तक के पोस्ट में जाते हैं क्लर्क नहीं मिलता आपको जॉब जिन्दगी में पढ़ना ही नहीं है तो बात ही अलग यार फिर स्ट्रगल गरने के लिए रेडी पॉर देट और रही बात जो खास करके एवरेज स्टूटेंट ना मैं उनको खास करके बोल देता हूँ या जिन्दगी में बड़ा कर लो आपकी ना तो पहले से बच्पन से लगी हुई थी आने वाली जिन्दगी में तो और लगने वाली है यह एवरेज स्टूटेंट के लिए खास करके और मैं उनको अच्छे से कनेट कर पाता हूँ क्योंकि मालूम है कि आपको घर में क्या जट मिलती है और आपकी क्या बजाई जाती है बाहर वाले क्या बजाते हैं क्या लेते हैं कह कह के समय है सही डारेक्शन में आज़ो खास करके जो नहीं पढ़ रहे है या एवरेज स्टुडेंट है अच्छे मार्स नहीं आते भाई आपके उपर अत्याचार होने वाला है सब्सक्राइब करना है उनको क्या करना है या कितना पढ़ना है सुना होगा कि दस घंटे पढ़ना पढ़ता है बारा घंटे पढ़ना पढ़ता है सुना है वो अभी नहीं पढ़ना पढ़ता वो foundation level की बात कोई नहीं कर रहा है वो किस level की बात कर रहा है CA final level की मैंने CA final में आपको बताया ना आप 2 साल की articleship करने के बाद आपको 6 महने का study period मिलेगा अब जो बच्चा 2 साल में कुछ नहीं पढ़ा है और उसको पूरे 6 subject 6 महने में पढ़ने है उसको but obviously 12 से 13 घंटे पढ़ना पढ़ेगा दिन में तब ही तो जाके वो curriculum complete कर पाएगा राइट और आपको foundation में कितने दिने है चार paper आप dedicatedly सिर्फ class आओगे ना और extra जो बोला था ना बारवी के लिए 2 घंटा पढ़ना है और 2 घंटा भी CA के लिए पढ़ लिया ना तो भी बहुत हो जाएगा बहुत हो जाएगा बोल रहे हूं मैं समझ रहे हो आपको एक चीज जो है वो करनी है compulsorily is you have to come to class आपको 90% at least attendance रखना है आपका class में and test जो है और revision जो होता है उसमें 100% attendance test देना important क्यों होता है test देना इसलिए important नहीं है कि आप वो test में top करो test सिर्फ देना है मैंने बोला है 30 mark के topic wise test रहते है आपको 10 marks मिलेंगे ना तो भी we are satisfied you have to appear for the test test में कभी भी अपने observe किया होगा आप अगर test लिखते हो तो जो चीजे सही आई है वो तो आपको आ रही है बट जो चीजे आपकी गलत हुई है क्या बाद में वो आपको आ जाती है क्यों क्योंकि नीचे जाके maybe friend के साथ discuss करते करते पूछ लेते हो यह सम कैसे solve करना था मुझे नहीं जमा या paper check होने के बाद देखते हो कि solution क्या है refer करते हो कही न कहीं से घर जाके textbook में देखोगे कि adjustment क्या थी मुझे क्यों नहीं आई तो जो नहीं आई हुई चीज है उसमें आप improvisation करते हो तब जाके क्या होता है examination में वो सही आता है तो almost यहाँ पे 70 प्लस test लिए जाते हैं CEA के लिए तो 70 प्लस test जो लिए जाते है उसमें आप सिर्फ आके बैठोगे तो 70 बार paper दोगे तो वो final exam में जाके 4 paper देने में कुछ difficulty लगेगी? No, because it is your daily तो यह बाकी सारी चीज़े जो दी गई है वो कौन करेगा आपके लिए हम study planning हो रहा है time manage नहीं हो रहा है पढ़ाई करके चाहिए कैसे पढ़ना है बताना है reading कैसे करनी है कितने example solve करने है क्या आपको paper checking करवा के देना है उसके उपर counselling है वो सब कौन करने वाला है हम आपको क्या करना है सिर्फ effort लगा के यहाँ पहुचना है और test revision होगा उसको completely attend करना है राइट? ओके ओके तो जो मैंने starting में बोला था उसके बारे में थोड़ा elaborate करते हैं तो यह Lornimo Super 50 batch क्या है यह batch चलेगी हमारी तिलक रोड में which will be in line with the CA foundation batch CA foundation की batch इसमें जो चलेगी वो lecture चालू हो जाएगा 7 बजे so 7 to 8 a.m your first CA lecture will be there after that 8 to 10 जैसे हमारी regular classes चलती है वैसे चलेगी आपकी 12th standard की batch and then 10 to 11 you will have your next session of CA foundation so 7 to 11 complete Monday to Saturday आपको आना है to the class Monday to Thursday accounts maths Friday and Saturday theory subjects so आपको सिर्फ class कितने बार आना है एक बार आना है सुबै 7 to 11 पहले आपने सुना होगा जब initially कभी discussion हुआ होगा कि सुबै शाम दो टाइम classes रहेगी सुबै आपकी 12th की रहेगी शाम को आपकी CA की रहेगी but that is not going to be the case आपकी जो previous batch है उनका experience और feedback लेके हमने ये थोड़े changes किये हुए है क्यूकि अगर आप colleges पूरा time नहीं जाते हो या जाते हो तो आपको एक तो शाम को आने में लेट होता है यहां और नहीं जाते हो तो आपका दोपेर का time यहां पे लग जाता है कि आप घर भी नहीं जा सकते आप भी नहीं सकते तो ये difficulty को overcome करने के लिए हमने सब कहां पे पूल कर दिया है in the morning I understand you have to come at 7 a.m. but 7 to 11 class करके जितना college attend करना है उतना करो and after that you will be completely free तो आपको पूरा पढ़ाई अपनी खुद की करने के लिए हमने हमको तीन से चार घंटा दिन का निकालना है वो कब निकाल सकता है evening में so evening entirely will be free for you आपको self study करना है preparation करना है कुछ भी तो वो उसमें हो सकता है now coming to the concept of जिनके college सुबह है तो colleges अगर सुबह है तो उसमें हम क्या adjustment कर सकते हैं आप office में आके हमसे बात करिये हम उसके उपर भी आपको detailed guidance देंगे कि ये time में अगर आपके colleges है तो उसकी किस तरीके से adjustment करना है और किस तरीके से उसको arrange करना है so this is going to be the timing of this super 50 batch which will be a combination of what CA plus your 12th standard CA का preparation जब 12th standard के साथ साथ करोगे न तो मैंने आपको targets बोले थे 90% plus and 100 आपने results देखे होगे जो लगे हुए है ये सब जो percentage जिसके आते है न 95% 94 ये किसके आते है जो बच्चा CA कर रहा है ये सब बच्चे जो poster में लगे ये क्या कर रहा है CA कर रहा है क्यूं होता ऐसे because हमने देखा कि syllabus तो क्या है दोनों का CA और 12th का same difference कहां आता है difficulty level में तो आप जब एक difficult चीज को already पढ़ चुके हो तो आपको board exam में भी एकाद दो adjustment अगर tricky आए तो उसको कौन crack कर पाएगा जो बच्चा CA की पढ़ाई कर चुका है so that's why you're scoring your percentage is always going to be on the higher side तो difficulty level भले ही जादा है बट क्या यह आपके लिए win-win situation बन रहा है for 12th standard also yes getting the point okay अब यहां पे आपने कुछ misconception सुने होंगे CA के बारे में किस-किस का SP है यहां पे और CA करना चाहते है क्यों SP है तो डर लग रहा है maths नहीं है CA कैसे करेंगे ऐसे होता है न क्योंकि CA में तो एक 100 marks का subject है maths तो हमको maths नहीं आता है तो हम CA कैसे करेंगे तो maths नहीं आता है तो सबसे पहले maths की अलग CA की class ली जाती है आपको ऐसे नहीं बोला जाएगा कि बारवी में जो maths पढ़ा है उस बेसिस पे MCQ solve करो that is not the class you will have a separate coaching for CA maths की batch पूरी शुरू से end तक चलेगी क्योंकि उसमें आपको एक तो calculator यूज करने की permission होती है और दूसरी चीज़ आपको MCQ pattern question आते हैं तीसरी चीज़ maths का जो paper होता है it is segregated into parts business mathematics, logical reasoning statistics, logical reasoning 20 marks का आपने scholarship की exam दी होगी तो आपको direction test आप right को जा रहे हो तो south के towards move कर रहे हो तो और left जाके और right जाके left जाओगे तो कौनसी direction में जा रहे हो पूछा जाता था दूसरा number series 2, 4, 6, 6 आ रहे हो आगे क्या आएगा 8 ये type के question आते है कहा logical reasoning में ये 20 marks तो ले लोगे उसके बाद statistics mean, median, mode, standard deviation probability, 10 तक ही पढ़ लिया इतना तो economics में भी है आपके बहुत सरे topics तो क्या इससे और उपर के वो 40 marks का statistics रहता है चलो 40 में से 20, 30 marks लाओगे उसी में से ऐसे ही आपके क्या बन गया है 50 marks और चलो business mathematics का एक equation का topic होता है easy equation के topic को कर लिया और और एक 5, 6 marks तो 50, 55 marks तो यही cross कर लिया आपने maths नहीं आता, trigonometry नहीं आता, छोड़ दो trigonometry ही नहीं CA foundation में समझा derivative integration बारवी में पढ़ रहे हो इतना difficult ही नहीं CA foundation का maths MCQ based है आपको coverage किया जा रहा है और मैंने क्या बताया paper wise passing कितनी है 40 marks 40 marks तो ला सकते है तो it's that simple तो SP कर रहे हो और SP का advantage कहा होता है I'll tell you trust me law पढ़ते टाइम SP का बहुत जादा advantage होता है बिकुस आप वो language से familiar होते हो SP पढ़ते टाइम बहुत बार लिखा रहता है as per companies act this thing is there तो यह language से आपकी familiarity already हुई रहती है कि law में लिखा कैसे जाती है चीज़े तो इसलिए यहां नहीं तो वहां कही न कहीं हर चीज़ का advantage है तो don't consider it as a negative point maths नहीं लिया है तो भी कोई problem नहीं है maths is not compulsory for CA maths आपको पढ़ाया जाएगा जितना जरूरी है आपको pass कराने की maths की responsibility हमारी है ठीक है next आपने सुना होगा CA का result कम लगता है किस-किस ने सुना है 2-4 टक का result लगता है pass नहीं होते difficult है किस से सुना parents, uncle, auntie उनके time में लगता था result वैसा अब नहीं लगता है अब कितना result लगता है अब decent 20-25% तक result लगता है और trust me जो बड़े-बड़े colleges में है ना गरवारे, BMC, CA सब centers आते है CA exam के जब CA exam रहेगी ना एक बार college में जाके देखना जो भी exam hall रहता है ना उसमें benches रहेंगे 60 बैठे होंगे सिर्फ 30-35 लोग class खाली रहती है क्यों? exam pressure पढ़ा नहीं है अब जाए की ना जाए, जाए की ना जाए पेपर को, तैयारी तो हुई नहीं है, तो लोग exam कोई नहीं पहुचते, पहुचते कितने है आधे लोग पहुच रहे आधे लोग पहुच रहे है उसमें 20-30% result लग रहा है, मतलब actually result कितना लग रहा है 60% जाके चेक करना board exam होती है न 12th standard की उसका result भी इतना ही लगता है 60-70% आप सोचते हो हम 12th में fail होंगे नहीं, फिर CA में क्यों सोच रहे हो कि हम fail होंगे you have to decide whether you'll be in the failing boat or you'll be in the passing boat 12th में आपको confidence है ना कि pass होने वाली boat में हम है, तो वही confidence खुद के अंदर लाना है कि यहाँ जाके भी क्या होना है pass getting the point उसके बाद आपको पता है क्या ऐसे कभी news सुना है क्या कि पूने का CA का result लगा 5% मुंबई का लगा 17% यह कोई board examination नहीं चल रही है यह कोई state level exam नहीं है यह क्या है India level examination है इसका result पूरे इंडिया का आता है एक साथ क्या इसमें एक छोटे से छोटे गाव का भी बच्चा exam दे रहा है और आप भी exam दे रहे हो बट आप कहां बैठे हो एक AC classroom में बैठे हो पढ़े लगे teachers आपको पढ़ा रहे हैं references है books है modules पढ़े है institute के है हमारे है इतने support के साथ क्या आप better position में हो उस बच्चे से वो गाव में शायद पढ़ रहा है अकेले किसको exposure ज़ादा है हमें तो किसके passing के chances ज़ादा है English थोड़ी ढंकी आती है न तो कौन better of position में है आप हो तो फिर जब यह pan India level का result है तो you have to prove yourself to be better than others will you be able to do that yes so that's how you are going to stand out that is how you will be in the passing boat समझ पा रहा है और दूसरा question जो CA foundation 12th के साथ पढ़ना है तो बॉल्डन आएगा क्या बिल्कुल भी नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा एक तो जो batch का schedule है वो सब सुबै में हमने fit करा है second thing जो है हम अभी जैसे मैंने बोला मे में class चालू करेंगे 10th of May से class चालू होगी 10th of May से 10th of June तक ये schedule तो रहेगा इसके साथ साथ थोड़े extra sessions और रहेंगे CA के तो तब आपकी क्या चलती है college leave May में कोई college नहीं होता है तो May में क्या होगा extra CA की पढ़ाई हम पहले से करके रखेंगे advance में फिर हम 10th December तक जैसे 12th का portion खतम करते है वैसे ही क्या wind up होगी हमारी CA की batch teaching आपका CA का complete हो जाएगा उतने ही time में और फिर आपको क्या दिया जाएगा break किस चीज के लिए 12th standard की पढ़ाई करने के लिए हम ये कभी नहीं चाहते कि आप 12th में स्कोर ना करो और सिर्फ CA में स्कोर करो हम उल्टा चाहते है कि आप 12th में भी 95% लाओ उधर भी accounts मैच में 100 marks लाओ और CA में भी top करो क्यूँ क्यूँकि जब आप CA exam को जाने वाले हो ना उसके पहले कुछ दिन ही आपका आजाता है 12th standard का result वो result अगर अच्छा आता है तो just try to feel कि वो confidence आपका क्या होगा जो लेके आप CA के exam में जाओगे कि मैंने 12th में तो फाड दिया था 95% में लेके आया हूँ यह exam अभी देनी है बस और यही उधर अगर 60% आगए तो क्या confidence से जाओगे मुझे तो ऐसे भी कुछ नहीं आ रहा CA का भी नहीं जम रहा था मैं बोर्ड में भी इतने कम मार्क लेके आया हूँ मैंने बताई होगी मेरे स्टूडिन की एक स्टोरी उसके मेसेज आये थे उसको CA 12th में कम मार्क मिले तो बोल रही थी I'm not deserving enough to go for CA मैंने मेरे क्लास में बहुत बार बोला है आप अगर target इतना set करोगे MBA करना है law करना है तो बुरी बात नहीं है कहा से करना है यह important है MBA करो I am से करना चाते हो करो I am for it law करो top law के colleges में जाके करो क्यूं बोल रहे हैं से क्यूंकि जब MBA कर रहे हो और जब law कर रहे हो तो बल्क में लोग जब एक course करते है तो सिर्फ topers की इज़त होती है top college में पढ़ने वाले की इज़त होती है top निकलने वाले जो top 3-4 rankers होते है college के उनकी इज़त होती है CA में बनी रहे हैं कम लोग तो इसलिए सब को equal weightage मिल रहे है नहीं तो बाकी course कोई भी करो बुरा नहीं है कोई course क्या करना है आपको target कहां set करना है यहां यहां का target fail होता है तो इधरी तक आते हो ground level तक फिर से कभी नहीं आते so set a target of IIM set a target की clat में score करके top local इज में जाना है not a problem यह करना है तो definitely go नहीं करना है तो जैसे हमने बोला CA एक exposure है CA एक experience है to make you a better human being पूरा करना है इसलिए नहीं करना है करने के लिए करना है ताकि at least struggle life में होता क्या है वो तो समझे एक बार वो struggle लग गया ना तो आगे कोई struggle ही नहीं लगता बाकी problems सब क्या लगने लगेंगे छोटे क्योंकि failure इधर नहीं देख लेते हो ना जब बच्चे हो तो आगे जाके क्या ही और failures आएंगे ये choose करने का right किसके पास है सिर्फ आपके पास है बट target अगर खुद के लिए set करना है तो आपको जो नहीं अचीव कर हो सकता वो target रखो जो अचीव हो जाए वो target क्या है फिर पचास टक्के का target लिखा होगा न किसी ने erase करो घर जाओ तो भी आ जाएंगे बराबर है ना तो यहां आ रहे हो time डाल रहे हो effort डाल रहे हो target कुछ बड़ा है नहीं अचीव हो सकता इसलिए help लगेगी इसलिए यहां आ रहे हो got it okay so take a wise decision, think for yourselves आपके parents को भी हमको मिलना है, कुछ discussion करना है yes they can come and meet us आप सिर्फ time ले लेना हम से contact us directly और in the office time लेके वो मिलने आ सकते है and tomorrow we'll have our first CA session CA का एक introductory बहुत interesting session होगा tomorrow 9 o'clock session is open for all जिनोंने admission ली है जिनोंने admission नहीं ली है irrespective of that you can come for tomorrow's session I believe maximum लोग आएंगे देखना है के तो आना है CA का syllabus क्या है क्या exactly होता है जेपनार का नहीं अपलेला तेजरी एकदा बगून बगू right so एक बार बेटके देखना है interest बन रहा है नहीं बन रहा है judge करना है खुद के लिए तो definitely come tomorrow 9 o'clock we'll have the session right so 9 to 10, 10.30 approximately you'll have your session first CA introductory session 10 में रछली जम्यší के अद्वारा के जपार